नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, कभी आपने सुना है कि पैर पे नाम लिखकर vashikaran हो सकता है? नहीं ना? लेकिन आज मैं आपके लिए ले आई हूँ पैर पे नाम लिखकर करें प्रचंड vashikaran. जी हाँ, और vashikaran भी ऐसा जिसका कोई तोड़ नहीं है, जिसका कोई भी तोड़ नहीं है, कोई पीर फकीर, कोई मौलवी, कोई तांत्रिक अगर ये vashikaran सही प्रकार से किया है तो इसे कोई भी तोड़ नहीं सकता। तो दोस्तों, ये है प्रचंड vashikaran. लेकिन इसको करने से पहले एक बार मैं आपको बता दूं कि अगर आप श्योर हैं कि आप सामने वाले व्यक्ति को अपने वश में करना चाहते हैं, उस इंसान को अपने लिए पागल करना चाहते हैं, तभी इस vashikaran का प्रयोग करें, अन्यथा इस vashikaran का प्रयोग बिल्कुल ना करें। क्योंकि अगर आपने इस vashikaran का प्रयोग सिर्फ ये देखने के लिए किया कि इसका प्रयोग सही है या गलत, तो वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा, क्योंकि ये vashikaran प्रचंड है। तो फिर आप ढूंढेंगे कि अब वो व्यक्ति आपसे दूर हो जाए। तो इससे अच्छा है कि सोच समझ कर vashikaran करें, सोच समझ कर विधि का प्रयोग करें। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि वो विधि क्या है, वो तरीका क्या है कि किस तरह पैर पे नाम लिखकर आप किसी व्यक्ति का vashikaran कर सकते हैं, किसी को पूरी तरह अपने वश में कर सकते हैं। और इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक कलम की आवश्यकता है, एक लाल कलम जिसके माध्यम से आप किसी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, ये विधि आपको शुक्रवार के दिन करनी है, इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा। शुक्रवार के दिन रात को 9 से 12 बजे के बीच, जी हाँ, सिर्फ 9 से 12 बजे के बीच विधि कीजिए, क्योंकि ये विधि करने का सबसे शुभ समय है। इस समय ये पैर का vashikaran अगर आप करते हैं तो ये सिद्ध होना ही होना है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब आपको करना क्या है, आपको पेन लेना है और उस पेन से अपने पैर के बीचों बीच उस व्यक्ति का नाम लिखना है। मान लीजिए उस व्यक्ति का नाम है सोहन, तो आपको अपने पैर के बीचों बीच, अपने पैर के तलवे के बीचों बीच उस व्यक्ति का नाम लिखना है सोहन। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बस वो नाम लिखकर आपको ध्यान लगाना है। ध्यान उस व्यक्ति का जिसे वश में करना चाहते हैं, उसके बारे में इतना सोचिए कि जब आप अपनी आंखें बंद करें तो उसका चेहरा आपकी आंखों के सामने आ जाए। जिस तरह आप अपनी आंखें इस तरह अगर बंद करते हैं तो उस व्यक्ति की परछाई, उस व्यक्ति की छवि आपकी आंखों में समा जाए, इस तरह उसे याद कीजिए। और एक मंत्र का 111 बार जाप करना है। तो आइए बताते हैं वो मंत्र क्या है जिसको आपको 111 बार उच्चारण करना है। मंत्र है ओम नमो कामाख्या देवी मम वश्यम करु करु स्वाहा। 111 बार इस मंत्र का जाप करना है और मंत्र का जाप करते वक्त ही इसी बीच आपको उस व्यक्ति का नाम अपने पैरों के बीचों बीच लिखना है। जी हाँ, अपने पैर के तलवे के बीचों बीच आपको उस व्यक्ति का नाम लिखना है। उसके बाद उसके मात्र चार घंटे में, जी हाँ, आपने नाम लिखा, उसके मात्र चार घंटे बाद वो व्यक्ति आपके लिए पागल हो जाएगा। वो महिला, अगर किसी महिला के लिए आपने vashikaran किया तो वो महिला चाहेंगी कि वो अपना सारा वक्त सिर्फ आपके लिए बिताएं, सिर्फ आपके साथ बिताएं। vashikaran किसी पुरुष के लिए किया गया है तो वो पुरुष चाहेगा कि वो उस महिला के आसपास रहे जिसने ये vashikaran किया है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि vashikaran जो करना है ये बहुत प्रचंड है, तो इसलिए बहुत सोच समझकर इस vashikaran को करना है, इस विधि को करना है और सही तरीके कीजिएगा ताकि आपका vashikaran सफल हो सके। और दर्शकों, कोई समस्या है, कोई परेशानी है तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर गुरु माता को कॉल कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं और अपनी हर समस्या का समाधान जान सकते हैं, अपनी हर परेशानी का हल निकाल सकते हैं। तो कोई समस्या, कोई परेशानी है, गुरु माता को कॉल कीजिए, उनसे बात कीजिए और अपनी हर समस्या, हर परेशानी का हल ढूंढिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।